कक्षा ग्यारहवीं के विद्यार्थियों को इस वीडियो में मैं भौतिक subject के I am P प्रश्न बताने जा रहा हूं। और एक चीज़ आप लोगों को बताना चाहूँगा, मैंने एक वीडियो बनाया था, उस वीडियो के माध्यम से भी आप लोगों को बताया था। देखो ये जो टॉपिक है ये भौतिक संसार है, ठीक है, भौतिक संसार। तो यहाँ से तीन नंबर के प्रश्न आएगा, तो अपना समय वेस्ट मत करना, ठीक है। ये टॉपिक अगर पढ़ते हो तो आपका समय बस जाएगा और इससे कोई बेनिफिट नहीं मिलेगा। और एक और अध्याय है, दो अध्याय मिलके तीन नंबर के प्रश्न आना था, और इकाई एवं मापन। तो जब आप दोनों अध्यायों को पढ़ोगे ना, इकाई मतलब जो अध्याय एक है और अध्याय दो, ठीक है, ये इकाई और मापन दोनों को पढ़ोगे तो एक प्रश्न आपके वार्षिक पेपर में आएगा, सिर्फ एक प्रश्न। तो ये वाला जो अध्याय है इन दोनों को छोड़ दो, ठीक है। आगे डायरेक्ट जो पढ़ना है हमें अध्याय वो है ये वाला। इस वाले अध्याय से प्रश्नों की आपको तैयारी करना है। सरल रेखा में गति, अध्याय तीन में आपको देखना है सरल रेखा में गति। यहाँ से प्रश्न दस नंबर के देखने को मिलेगा, दो तीन पाँच एक एक, ठीक है। तो इसी हिसाब से दो तीन पाँच सॉरी दो तीन पाँच, तो दो नंबर, तीन नंबर और पाँच नंबर के प्रश्न इस अध्याय से देखने को मिलेगा। तो चलो तैयारी करते हैं हम। तो देखो पहला प्रश्न क्या है, किसी वस्तु को ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर फेंका जाता है, वह एच ऊंचाई ऊंचाई तक जाकर वापस लौटती है, उसका विस्थापन एवं चली गई दूरी बताइए। देखो ऐसी मैं आपको समझा देता हूँ, ये समझ में आ जाएगा। क्या कहना चाह रहा है, ये कहना चाह रहा है अगर किसी वस्तु को ऊपर फेंकोगे तो वो वापस आएगा कि नहीं, जमीन को वापस आ जाएगा। तो जितना ऊपर जाएगा लंबाई उतना ही नीचे वापस आएगा, तो उसे हम क्या कह सकते हैं, लंबाई मतलब हाइट कह रहे हैं यहाँ पे, है ना, ऊंचाई। तो h plus S, h आप इस तरह से लिख सकते हो और दोनों को जोड़ोगे तो टू एच हो जाएगा, ठीक है। तो विस्थापन क्या होगा, शून्य। विस्थापन शून्य क्यों होगा, विस्थापन शून्य इसलिए होगा क्योंकि इन्हों इनके द्वारा कोई भी कार्य नहीं किया गया। कार्य करते तब क्या होता, विस्थापन होता, लेकिन विस्थापन जो है जीरो हो रहा है। देखो दूसरा प्रश्न को, किसी वस्तु के विस्थापन की परिभाषा दीजिए, यह सदिश है अथवा अदिश। तो आप लोगों को मैंने बताया था कि विस्थापन क्या है, सदिश राशि है, ठीक है, सदिश राशि है, क्योंकि दिशा और परिणाम जिसमें भी रहता है वो क्या होता है, सदिश होता है। तो सदिश हमें पता चल गया कि विस्थापन सदिश है। अब इसके बारे में परिभाषा देख लेते हैं। किसी दिए गए समय अंतराल में किसी वस्तु की स्थिति को उसका विस्थापन कहते हैं, ठीक है। दिए गए समय अंतराल में किसी वस्तु की स्थिति को क्या कहते हैं, उसका विस्थापन कहते हैं। तीसरा प्रश्न देखो, तीसरा प्रश्न क्या है, औसत वेग और तात्क्षणिक वेग की परिभाषा कह रहे हैं। तो औसत वेग क्या होता है, बराबर बराबर हिस्सों को ही हम वेग औसत कहते हैं। तो वेग कह रहा है मतलब वही बराबर बराबर हिस्सा क्या होगा, वेग भी होगा ना। तो देखते हैं इसका परिभाषा। दिए गए समय अंतराल में वस्तु के कुल विस्थापन और कुल समय अंतराल के अनुपात को उस वस्तु का औसत वेग कहते हैं। तात्क्षणिक वेग परिवर्ती गति में किसी क्षण पर वस्तु के वेग को उसका तात्क्षणिक वेग कहते हैं।
प्रश्न क्रमांक चार देखो, एक समान चाल और एक समान वेग में क्या अंतर है। पहले हम एक समान चाल देख लेते हैं। जब कोई वस्तु समान समय अंतराल में समान दूरी तय करती है, चाहे उसकी गति की दिशा कुछ भी हो, तो वस्तु की चाल एक समान चाल कहलाती है। और चाल को हम क्या कहते हैं, एक अदिश राशि कहते हैं। इसमें सिर्फ और सिर्फ क्या होता है, परिणाम होता है, दिशा नहीं होता है। और एक समान वेग, एक समान वेग होगा जब कोई वस्तु एक ही दिशा में सीधी रेखा में समान समय अंतराल में समान दूरी तय करती है तो वस्तु का वेग एक समान वेग कहलाता है। यह एक सदिश राशि है। ठीक है, ये क्या है, ये सदिश राशि है। यहाँ पे देखो कुछ प्रश्न दिया हुआ है, इन प्रश्नों को पढ़कर बताना है कि सत्य है कि असत्य है। तो चलो देख लेते हैं। किसी क्षण चालू शून्य होने पर भी उसका त्वरण अशून्य हो सकता है। अगर ये कथन अगर आप सत्य बताते हो तो क्यों सत्य है, कारण बताएंगे। तो जब कोई वस्तु स्वतंत्र स्वतंत्रता पूर्वक गुरुत्वीय क्षेत्र में गिरती है तो प्रारंभ प्रारंभ में चाल शून्य हो शून्य होती है, जबकि त्वरण जी लगता है। दूसरा देखो, चाल शून्य होने पर भी उसका वेग अशून्य हो सकता है। कथन है असत्य। क्यों असत्य है? क्योंकि चाल वेग का परिणाम होता है तथा अशून्य वेग का परिणाम शून्य नहीं हो सकता। तीसरा यहाँ पे देखो, चाल स्थिर हो तो त्वरण अवश्य ही शून्य होना चाहिए। सत्य है कथन, कारण क्यों हो रहा है बता रहा है यहाँ पे। ठीक है, आगे देखो, चाल अवश्य ही बढ़ती रहेगी यदि उसका त्वरण धनात्मक रहेगा। कारण भी बताया है यहाँ पे। चलो आगे देखते हैं। ऐसे प्रश्न नहीं आते सत्य सत्य से, इसलिए मैं थोड़ा सा उसे हटा रहा हूँ। ठीक है, ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है। औसत वेग और औसत चाल में अंतर। ठीक है, औसत वेग और औसत चाल क्या होता है? देखो, दिए गए समय अंतराल में वस्तु के कुल विस्थापन और कुल समय अंतराल के अनुपात को उस वस्तु का औसत वेग कहते हैं, जबकि दिए गए समय अंतराल में चली गई कुल दूरी और कुल समय अंतराल के अनुपात को वस्तु का औसत चाल कहते हैं। इसी तरह से सातवां प्रश्न देखो, आपेक्षिक वेग से आप क्या समझते हैं? आपेक्षिक वेग, तो इसकी परिभाषा क्या होगा? किसी गतिशील या स्थिर वस्तु के सापेक्ष दूसरी वस्तु की दूसरी वस्तु का आपेक्षिक वेग वह दर है जिससे कि पहली वस्तु के सापेक्ष दूसरी वस्तु की स्थिर बदलती है स्थिति बदलती है। यदि वस्तु ए का वेग we one तथा बी का वेग we to हो तो बी के सापेक्ष ए का वेग V one minus V two तथा ए के सापेक्ष बी का वेग V two minus V one. आगे देखो, किसी स्थिर वस्तु की स्थिति ग्राफ समय ग्राफ बनाइए। तो बनाते हैं भाई। तो देखो ये नीचे वाला जो रहता है ना हमेशा समय को दर्शाते हैं और स्थिति को ऊपर की ओर दर्शाते हैं, ठीक है। तो समय ग्राफ और स्थिति ग्राफ जब बनाओगे तो आपको इस तरह से बनाना है। नौवां प्रश्न देखो, त्वरण की परिभाषा लिखिए, इसका एस आई मात्रक तथा विमीय सूत्र लिखिए। समय के साथ वेग में परिवर्तन की दर को त्वरण कहते हैं। सूत्र में त्वरण को लिखते कैसे हैं? वेग परिवर्तन अपान समय अंतराल। इसका एस आई मात्रक मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर तथा विमीय सूत्र एम जीरो एल वन है, टी माइनस टू है। दसवां प्रश्न, किसी कण की गति की दिशा वेग से निर्धारित होती है, त्वरण से नहीं। उदाहरण देकर समझाइए। यदि किसी कण को ऊपर की ओर फेंके तो वेग की दिशा ऊपर की ओर होगी, किंतु त्वरण की दिशा हमेशा ऊर्ध्वाधर नीचे की ओर होता है। अतः किसी कण की दिशा वेग से निर्धारित होती है, त्वरण से नहीं। लघुत्तरीय प्रश्न क्रमांक में देखो, तात्क्षणिक चाल हमेशा तात्क्षणिक वेग के बराबर होती है, क्यों? तो देख लो, तात्क्षणिक चाल की जो परिभाषा है, मतलब जो सूत्र है वो क्या है, v बराबर limit del t tends to zero del x upon del t। इसका मतलब क्या है, यहाँ पे जो वेक्टर लगा है ना, डेल टी के बाद वेक्टर जीरो, ये कह रहा है कि जहाँ पर डेल टी है उसके जगह पे हम जीरो रख सकते हैं। तो सॉल्यूशन तो अभी करने के लिए नहीं कहा है, तो सॉल्यूशन नहीं करेंगे, बाकी आपको लिखना ऐसे ही है, ठीक है। जो वेक्टर यहाँ पे है, यहाँ पे डेल एक्स के ऊपर आ जाएगा। अब चूंकि समय अंतराल डेल टी के सूक्ष्म मान के लिए विस्थापन, इसे हम क्या कहते हैं, विस्थापन कहते हैं, और ये समय अंतराल है डेल टी। तो विस्थापन का परिमाप सदैव पथ की लंबाई के बराबर होता है, अतः तात्क्षणिक चाल हमेशा तात्क्षणिक वेग के बराबर होता है। इसके बाद देखो, सबसे अधिक बार आने वाला प्रश्न ये है, वेग और चाल में अंतर, और दूसरा है विस्थापन और दूरी में अंतर। देख लेते हैं विस्थापन दूरी में अंतर। यह दिए गए समांतराल में वस्तु के स्थिति निर्देशांकों के अंतर के तुल्य होता है। यह दिए गए समांतराल में वस्तु द्वारा तय किए गए पथ की लंबाई के तुल्य होता है। विस्थापन एक सदिश राशि है जबकि दूरी अदिश राशि है। विस्थापन धनात्मक, ऋणात्मक, शून्य हो सकता है जबकि दूरी सदैव धनात्मक ही होगा। विस्थापन वस्तु के पथ की प्रकृति पर निर्भर नहीं करता है जबकि दूरी वस्तु के पथ की प्रकृति पर निर्भर करती है।
वेग को देख लेते हैं। तो वेग की परिभाषा क्या होगा? वेग की परिभाषा होगा किसी निश्चित दिशा में इकाई समय अंतराल में गति वस्तु द्वारा तय की गई दूरी को उस वस्तु का वेग कहते हैं। चाल इस इकाई समय में गतिशील वस्तु द्वारा तय की गई दूरी को उस वस्तु की चाल कहते हैं। वेग एक सदिश राशि है जबकि चाल अदिश राशि है। वेग धनात्मक, ऋणात्मक, शून्य तीनों हो सकता है, ये सिर्फ धनात्मक होगा। एक चीज मैं आपको बता दूं कि जिसमें ना सिर्फ परिणाम पाया जाता है, ठीक है, वो हमेशा धनात्मक ही रहेगा। जिसमें दिशा और परिणाम दोनों पाया जाता है वो तीनों पाया जाएगा, धनात्मक, ऋणात्मक, शून्य, याद रखना। यदि चाल परिवर्ती है तो वेग भी परिवर्ती होगा, यदि वेग परिवर्ती है तब भी चाल एक समान हो सकती है। इसके बाद देखो, इससे रिलेटेड ना बहुत सारे प्रश्न रहते हैं, तीन चार प्रश्न ना रिजु रेखी से है, तो मैं आपको रिजु रेखी वाले प्रश्न दिखा देता हूँ। एक समान रिजु रेखी गति में स्थिति समय ग्राफ खींचकर सिद्ध कीजिए कि स्थिति समय ग्राफ की प्रवणता वस्तु के वेग के बराबर होती है। तो उत्तर क्या लिखना है? चित्र के अनुसार एक समान गति में स्थिति समय ग्राफ एक सरल रेखा होती है। मान लो समय टी वन और टी टू पर गतिशील वस्तु के स्थिति निर्देशांक एस वन और एस टू है। हल करोगे तो आपको क्या लिखना है? वस्तु का वेग, वेग को v से दर्शाते हैं, x two minus x one upon T two minus T one, ठीक है। यहाँ पे टी वन और टी टू क्रमशः ए और बी के क्या है, समय है, ठीक। और यहाँ पे एस जो एक्स टू है इसे बी बी डैश कहते हैं, और ये बी सी एक्स वन को बी सी कहेंगे, T T two minus T one, A B बराबर ए डैश सी, ठीक है। समीकरण एक मान रखने पर तो v का मान क्या है, यहाँ पे देखो जो जो मान है ना, x का मान कितना है ये, और एक्स वन का मान इतना, टी टू का मान आपको कितना रखना है, टी टू और टी वन का मान, तो ये मान आप रख सकते हो, इसको रखो या इसको, इन दोनों में से कोई भी मान। तो यहाँ पे रखा गया है, ये मान को रखा गया है, ठीक है, देख लो इस तरह से, ठीक। अब ये जो मान है B B dash minus B C, ठीक है, ये किसके बराबर है, ये बी डैश सी के बराबर है, तो ये इस तरह से आ गया। अब आगे जब हल करोगे तो यहाँ पे एक त्रिभुज बन रहा है, डे डेल मतलब ये डेल का मतलब है त्रिभुज, त्रिभुज A dash C B dash, तो यहाँ पे tan theta B dash C और ए डैश सी, we का मान टेन थीटा, ठीक है। आगे देखो, और ये जो ग्राफ है ये बता रहा है, तो देखो समय को हमेशा कहाँ पे दर्शाते हैं, नीचे में, वेग को ऊपर में, ये रहा रेखा, और यहाँ पे देखो इस तरह से गया है, तो ये ए डैश है, बी डैश है, यहाँ पे सी है, समझ में आ गया। आगे देखो, स्पष्टतः स्थिति समय ग्राफ की प्रवणता वस्तु के वेग के बराबर होती है, ठीक है। आगे देखते हैं पांचवा प्रश्न देखो, एक समान गति का वेग समय तथा स्थिति समय ग्राफ खींचिए।
वेग समय ग्राफ, वेग v को y अक्ष तथा समय t को x अक्ष में लेकर खींचा गया ग्राफ वेग समय ग्राफ कहलाता है। दिए गए चित्र की भांति समय अक्ष के समांतर एक सरल रेखा होती है। ठीक है, तो अब देखते हैं समय ग्राफ को। जो आकृति होता है आपको पता है ना, नीचे में हमेशा समय को दर्शाएंगे और इस साइड में वेग को। तो देखो यहाँ पे टी वन, यहाँ से यहाँ की दूरी उन्हें जाना है, समय मतलब लेगा टी वन से टी टू। तो यहाँ पे ऊपर में जब वेग जा रहा है तो ए और बी नाम दे दिया गया है। ठीक है, और इस तरह से एक आकृति बना है। अब समझते हैं आकृति को। स्थिति समय ग्राफ, स्थिति x अक्ष को y अक्ष पर तथा t को x अक्ष पर लेकर खींचा गया ग्राफ स्थिति समय ग्राफ कहलाता है। ठीक है, जब भी आपसे प्रश्न पूछा जाएगा ना स्थिति समय ग्राफ किसे कहते हैं, तो आपको उत्तर में क्या लेना है, देखो स्थिति x को y अक्ष पर तथा समय को t को x अक्ष पर लेकर खींचा गया ग्राफ क्या कहलाता है, समय ग्राफ कहलाता है। चित्र देखो, यहाँ पे चित्र से स्पष्ट हो रहा है, ये x अक्ष है तो यहाँ पे जो भी ग्राफ बनेगा वो t को आ, आ, t को लेकर बनाएगा, और ये ऊपर की ओर जा रहा है वो किसको लेकर बनाएगा, x को लेकर बनाएगा। ठीक है, ये x स्थिति मीटर है ना, या वेग बोलो उसे। चलो आगे देखो, छठवां प्रश्न, एक समान त्वरित गति किसे कहते हैं। इस गति के लिए पहला है वेग समय, स्थिति समय, त्वरण समय ग्राफ बनाइए। अब यहाँ पे तीनों को देखो अलग अलग कर दिया है। ठीक है, ये पांच नंबर के प्रश्न है। तो क्या लिखना है उत्तर में, आपको लिखना है यदि कोई, पहले क्या लिखना है, यदि कोई वस्तु इस प्रकार गति करती है कि समान समयांतराल में उसके वेग में समान परिवर्तन होता है तो उसकी इस गति को एक समान त्वरित गति कहते हैं। ठीक है, एक समान त्वरित गति अगर प्रश्न पूछा जाए आपसे तो क्या लिखोगे, एक समान त्वरित गति की परिभाषा, यदि कोई वस्तु इस प्रकार गति करती है कि समान समयांतराल में उसके वेग में समान परिवर्तन होता है तो उसकी इस गति को एक समान त्वरित गति कहते हैं। गुरुत्व के अधीन स्वतंत्रता पूर्वक गिरती हुई वस्तु गति एक समान त्वरित गति कहलाती है। तो देखो ये है समय और यहाँ पे वेग रहता है, जैसे कि यहाँ पे आकृति में बताया गया है। ठीक है, स्थिति टू समय ग्राफ देखो, ये इस तरह से है समय ग्राफ, और यहाँ पे त्वरित समय ग्राफ, त्वरित समय ग्राफ हम इसे कहते हैं, इधर बढ़ रहा है देखो यहाँ पे, तो ये त्वरित समय ग्राफ होता है। सातवां प्रश्न देखो, सिद्ध कीजिए कि एक समान त्वरित गति में वेग समय ग्राफ और समय अक्ष के बीच घिरा क्षेत्रफल वस्तु के विस्थापन को प्रकट करता है। उत्तर क्या लिखना है, देखो कुछ नहीं करना है, सब चीज को पहले बताना है आपको। यहाँ भी सॉल्यूशन है, देखो, एक समान त्वरित गति में एक समान त्वरित गति से चल रही वस्तु का वेग समय चित्र की भांति सरल रेखा होती है। जैसे कि टी वन टी टू क्या रहेगा, देखो ना, T one T two x अक्ष पर रहेगा ना, तो टी वन टी टू पर वस्तु के वेग क्रमशः we one व व वी टी है। सुविधा के लिए दोनों को धनात्मक लेते हैं। मान लो समय टी वन और टी टू के संगत ग्राफ पर ए और बी दो बिंदु है। अब यहाँ पे हल करेंगे, जैसे कि आकृति में दिखाया गया है, ठीक है, ये आकृति है। यहाँ पे देखो we one को माना है ए, ए डैश को माना है, और बी बी डैश को we to मान लिया गया है, ठीक है। इसे इसे देखो बी सी के बराबर क्या है, ये दोनों मान, ये दोनों जब इसमें इसको घटाओगे तो ये इसके बराबर होगा, और इसमें इसको घटाओगे तो ये V two minus V one के बराबर होगा। इसी तरह से ए डैश बी डैश के बराबर ये मान है, ठीक है, और इसके बराबर T two minus T one है बराबर ए सी, ठीक है। तो सभी के मानों को यहाँ पे बता दिया गया है, हल करते हैं। अब A B B dash A dash का क्षेत्रफल बराबर आयत A C B dash A dash का क्षेत्रफल plus del A B C का क्षेत्रफल, और यहाँ पे सूत्र में मान को रख दिया गया है। तो देखो यहाँ पे ये रहा, ठीक है, इसके जगह पे हमें क्या रखना है, इसके स्थान पे ये मान रखना है T two minus T one, और ए ए डैश के जगह में क्या रखना है, we one रखना है, फिर ए सी के जगह में ये रखना है और बी सी के जगह में ये रखना है, ठीक है। अब हल बस कर दो, तो हल करेंगे तो देखो T two minus T one ये दोनों में है तो उभयनिष्ठ निकल जाएगा, ठीक है, उभयनिष्ठ के रूप में यहाँ पे निकाल दिया गया है इस तरह से, ठीक है। इसके बाद बचा क्या, यहाँ भी वन अपॉन टू होना चाहिए, यहाँ पे लिखना भूल गया शायद तर, ठीक है, यहाँ पे वन अपान टू है, ठीक है, तभी तो ये दोनों उभयनिष्ठ के रूप में निकलेगा, ठीक है। तो यहाँ भी one upon two one upon two फिर वन अपान टू और T two minus T one उभयनिष्ठ निकल गया। बचा क्या, बचा है उसको देख लो, तो यहाँ पे एक सेकंड है, नहीं नहीं ठीक है, ठीक था ठीक था, ठीक है, इसे हटा दो, ठीक है। यहाँ पे टू we one है, ठीक है, two V one plus V two minus V one, यहाँ पे कुछ नहीं मतलब एक था, तो इस तरह से इसे बराबर कर लिया गया है लघुत्तम को। फिर आगे हल हुआ है, समय अंतराल गुणित औसत वेग वस्तु का विस्थापन, ये आ जाएगा इसका उत्तर। इसके बाद देखो, अतः वेग समय ग्राफ और समय अक्ष के बीच घिरा क्षेत्रफल टी टी वन और टी टू के बीच वस्तु के विस्थापन को प्रदर्शित करता है, ठीक है, ये वही प्रश्न का उत्तर है। आठवां प्रश्न, सिद्ध कीजिए कि एक समान त्वरित गति में वेग समय ग्राफ की ढाल वस्तु के त्वरण के बराबर होता है। अब यहाँ भी एक समान त्वरित गति के लिए हल करने के लिए कह रहा है, ठीक है, तो ये भी सेम हल होगा।
देख लेते हैं। मान लो कोई वस्तु एक समान त्वरण a से गतिशील है, समय टी वन पर उसका वेग we one तथा टी टू पर we to है। तो इसके लिए ग्राफ बनाना है, तो ये उसका ग्राफ है। अब यहाँ पे देखो, डायरेक्ट आते हैं यहाँ पे, वेग समय ग्राफ पर A और B दो बिंदु है जो क्रमशः टी टू टी वन और टी टू के संगत है। मान लो यह ग्राफ x अक्ष के साथ थीटा कोण बनाता है, तब चित्र से स्पष्ट है कि ए सी बराबर एफ डी बराबर T two minus T one तथा बी सी बराबर D B B D minus C D बराबर B D minus A F बराबर V two minus V one. अतः त्वरण वेग परिवर्तन अपान समय अंतराल या ए बराबर V two minus V one upon T two minus T one बराबर B C अपान ए सी। और यहाँ पे है अब समकोण त्रिभुज, ये समकोण त्रिभुज है, इसको हल करेंगे तो टेन का ए का मान टेन थीटा आ जाएगा। ठीक है, आगे देखो, एक समान त्वरित गति के लिए सिद्ध कीजिए। तो एक समान त्वरित गति के लिए सिद्ध करना है तो v बराबर u plus A T, इस सूत्र का उपयोग करेंगे तो आसानी से हल हो जाएगा। वेग का आपको पता है ना सूत्र क्या होता है, वेग परिवर्तन समय अंतराल, इस तरह से हल कर देना है। एक समान त्वरित गति के लिए समीकरण यहाँ पे दिया है। ठीक है, ये कौन सा नियम है भाई गति के, प्रथम द्वितीय तृतीय नियम पता है ना, नहीं पता है तो नियम ढूंढ लेना, फिर उसके बाद मैं आपको बाद में बता दूंगा इसको। ठीक है, तो देखो औसत वेग u plus v upon two, दोनों को जोड़ेंगे तो ये हो गया टू you और ए टी। ठीक है, तो ये यहाँ पे आ गया, देखो ये वाला मिल गया। अब कुल विस्थापन औसत वेग समय अंतराल, तो इस तरह से ये सिद्ध हुआ। इसके बाद मैं आपको और दिखाता हूँ गति के और और समीकरण है, तीन समीकरण है ना, तीन नियम। तो ये गति के एक अलग नियम है, कौन सा है, पहला दूसरा तीसरा। V square U square plus two S का नियम लिखिए। इसको हल कैसे करोगे, देखो यहाँ पे कुछ नियम कानून लिखा है, ये कोई नियम कानून नहीं है, ये बता रहा है कि v को हम वेग कहते हैं, u को प्रारंभिक वेग, a को त्वरण कहते हैं और s को क्या कहते हैं, समय। ठीक है, सेकंड से दर्शाते हैं, तो यहाँ पे बस बताया गया, या दूरी कहते हैं, बस इसको बताया गया है। बाकी जो ओरिजिनल हल है ना यहाँ पे आएगा। ठीक है, तो ये गति के पहले समीकरण है कह रहा है, तो पहले समीकरण यहाँ पे देखो ये यूज कर रहे हैं। यहाँ पे मैं t बस को अकेला करूंगा, सब मान को इस साइड ले आऊंगा, तो v minus u upon a हो जाएगा। अब गति के दूसरे समीकरण को यूज करते हैं, ये है गति का दूसरा समीकरण। ठीक है, इससे हम तीसरा समीकरण निकालेंगे। तो देखो यहाँ पे t का मान यहाँ भी और यहाँ भी दोनों जगह रख दिया। ठीक है, इस तरह से उभयनिष्ठ इन दोनों में से ये उभयनिष्ठ निकल सकता था। ठीक है, या डायरेक्ट आप इसको हल कर लो, अंदर ले जाओ, तो अंदर कर लेते हैं u का गुणा और a का गुणा और वन अपॉइंट टू का गुणा यहाँ पे करेंगे तो ये मान प्राप्त होगा। बस आपको हल करते जाना है, हल करते जाओगे तो ये मान प्राप्त हो जाएगा। ठीक है, आगे देखते हैं।
यहाँ पे कुछ प्रश्न दिया हुआ है, ऐसे प्रश्न एग्जाम में नहीं आता है तो प्रश्न बस मैं दिखा देता हूँ, इसका सोल्यूशन दिखाने की जरूरत नहीं है। ठीक है, प्रश्न देख लो। चलो ठीक है, आगे बढ़ते हैं, डायरेक्ट तेरहवां प्रश्न में आते हैं। तेरहवां देखो, एक वस्तु प्रारंभिक वेग u और नियत त्वरण a से गतिशील है, उसकी गति के nवें सेकंड में चली गई दूरी का सूत्र ज्ञात कीजिए। सूत्र ज्ञात करना है तो देखो n second में चली गई दूरी एस एन, यह समीकरण द्वितीय वाला सूत्र वाला नियम यूज हो रहा है, यहाँ पे t के जगह में n दे दिया है, बाकी सब सेम है। ठीक है, हल भी क्या करना है, n minus one second में चली गई दूरी, तो जहां पे n रहेगा वहां पे ही बस n minus one रखना है। ठीक है, हल करते जाओगे तो ये S n minus S n minus one, ठीक है, तो इसको हल कर दो, ये समीकरण और ये समीकरण दोनों समीकरण को एक साथ कंबाइन कर रहे हैं, ठीक है, घटा रहे हैं समझो, तो घटाएंगे तो ये इस तरह से हल होगा। हल होने के बाद अंतिम उत्तर आपका इतना प्राप्त होगा। ठीक है, अब देखो दीर्घोत्तरी में, दीर्घोत्तरी में समाकलन विधि से गति के प्रथम समीकरण का निगमन कीजिए। ठीक है, समाकलन विधि कह रहा है। ठीक है, समाकलन और एक अवकलन होता है, तो समाकलन किसे कहते हैं, समाकलन ये वाला सिंबल लगता है उसे समाकलन कहते हैं। तो a बराबर dv upon D T रखेंगे, तो यहाँ पे dv बराबर ये जो dt है इसके साइड में आ गया तो ए डी टी हो गया। ठीक है, t का मान जीरो रखेंगे और v का मान u, तब t बराबर t और v बराबर v भी रख सकते हैं। देखो इसके बाद देखो dv के सापेक्ष हम क्या करेंगे, अवकलन करेंगे, सॉरी समाकलन करेंगे। रियल में ये dt के सापेक्ष होगा, तो dv और dt के सापेक्ष ही समाकलन हो रहा है। ठीक है, तो देखो ये v बन जाएगा और ये a है तो t के सापेक्ष तो t यहाँ पे आ जाएगा, जीरो से t, जीरो और t रखेंगे। ठीक है, तो इस तरह से हल करेंगे तो ये मान प्राप्त हो जाएगा। इसके बाद दूसरा देखो, एक समान त्वरित गति के लिए समीकरण ये दिया है। ठीक है, समीकरण द्वितीय है, अब हल करना है तो मैं आपको दिखा देता हूँ, इसमें कुछ ज़्यादा समझाने वाला नहीं है, ये भी समाकलन विधि से हल करना है, वही dv dt का उपयोग करेंगे यहाँ भी। ठीक है, dv dt का उपयोग करके ये वाला मान प्राप्त करेंगे, ये चीज मेन फैक्ट है। देखो इस तरह से हल होगा। ठीक है, ये है गति के प्रथम समीकरण है, इसके साथ हम हल करेंगे तो dx ये पूरा हल होगा, फिर ये वाला मान, ठीक है, देख लो इस तरह से आपको हल करना है। हल करते जाओगे तो ऑटोमेटिकली ये मान प्राप्त हो जाएगा। ठीक है, अब गति के तृतीय समीकरण को देख लो, तो इनमें से एक प्रश्न ना पांच नंबर में आएगा ही आएगा, चाहे पहला है दूसरा या तीसरा है, कोई भी। ठीक है, ये भी सेम वैसा ही है। ठीक है, तृतीय समीकरण देख लो, यहाँ पे इस तरह से सेम टू सेम हल हो रहा है, बस हमें लाना जो है वही चीज हमें ज्यादा फोकस करना है। ठीक है, तो इस तरह से ये कंप्लीट हो गया। ठीक है, अंतिम प्रश्न देखते हैं।
ये वाला प्रश्न अंतिम प्रश्न है। क्या निकालना है भाई, द्वितीय समीकरण को ग्राफी विधि व्युत्पन्न कीजिए। तो देख लो ग्राफी विधि कुछ नहीं है, बहुत आसान है ये भी। और ये वाला, ठीक है, समझाने में समय ज़्यादा लगता है इसलिए मैं ज़्यादा नहीं समझा रहा हूँ। तो ये यहाँ तक हो गया। अब द्वितीय समीकरण व्युत्पन्न कर वाला देख लेते हैं, व्युत्पत्ति ये रहा, ठीक है, इसके लिए भी हल करेंगे तो ये वाला चित्र बनेगा, फिर यहाँ तक के हल होगा, फिर अंतिम में अंक गणित तक के यहाँ पे आके रुक जाएगा। अब यहाँ पे अंक गणित जो आपको देखने को मिल सकता है वो दो ही प्रश्न है। एक तो ये वाला अंक गणित आपको देखने को मिल सकता है, ठीक है, इसका भी सॉल्यूशन मैं आपको दिखा देता हूँ। अंक गणित में आएगा नहीं पर संभावना में मैं कह रहा हूँ, ठीक है। और ये दूसरा ये वाला, ठीक है, ये दोनों के अलावा और कोई भी अंकगणित पे यहाँ से प्रश्न नहीं आएगा। तो यहाँ पे मैंने सभी का आपको उत्तर दे दिया, ठीक है।